यह interest on capital का entry और interest on drawings इसको लेकर दिक्कत है मैं समझता हूँ तो इसलिए इसको भी मैं पहले एक बार explain करना चाहता हूँ पहले चीज को समझ ले फिर लिखेंगे ठीक रहेगा तो पहले समझ लो बच्चे हर बढ़ाने का कोई बात नहीं है अपने समझेंगे यहां तक सबका लिखना हो गया मैं रूखू यह हो गया हो गया अच्छा बच्पन में आप एक concept पढ़े होंगे जिसका नाम है entity concept सुनें क अलग आदमी है, businessman अलग आदमी है और हम लोग books में जो भी general entry करते हैं वो business के point of view से करते हैं, businessman के point of view से नहीं करते हैं entity concept क्या बोलता है business and businessman are two separate entities and all transaction in the books shall be recorded from viewpoint of business and not from the viewpoint of businessman यह data पता है अपको ठीक अब यह देखो यह देखो यह देखो यह देखो यह हो नहार आदमी है एक नहीं दो दो है अब तुम जानता है ना कौन कौन है यह है मेरा business और यह है मेरा businessman capital कौन किसको देता है businessman business को देता है तो businessman business को जो देता है that is what capital in return in return business business businessman को इस capital पर इंट्रेस्ट देता है businessman जो capital दिया ना business को in return business इस capital की ऊपर क्या देता है interest बस अपने लोग उसी को बोलते हैं interest on capital पहला बात यह समझवे interest on capital क्या है जल्दी बोलो हाँ पहला सवाल इंट्रेस्ट on capital कौन किसको देता है इंट्रेस्ट on capital कौन किसको देता है बिजनेस देता है businessman को क्या देता है interest हमको सब business के point विसे सोचना है अगर business देता है तो business का यह खर्चा है कि income है खर्चा है expense है और मैं जानता हूँ expense हमेशा debit होता है क्योंकि interest on capital expense है गई दे रहे ना interest on capital expense है तो expense debit होगा तो बात समझेगा प्लीज बंदू इधर पुरा concentration expense account debit अगर मैं pay कर देता हूँ तो 2 cash check से देने से 2 bank आलू देने से 2 आलू पटल देने से 2 पटल कि यह pay नहीं किये है यह pay करना बाकी है जब तक कुछ ना बोले तो समझ जाना यह pay करना बाकी है किसको मालिक को और याद रखिएगा मालिक का सारा adjustment capital account से होता है मालिक का सारा adjustment capital account से होता है मालिक पैसा लाएगा capital मालिक पैसा लेके जाएगा drawings इसको छोड़के कोई भी adjustment करना मालिक का तो किससे होगा capital से तो टू पे करना बागी है किसको मालिक, मालिक का अडिश्मन मतलब क्यापिटल, यह ड्रॉइंग के साथ ऐसे लिख के रखो, ड्रॉइंग के साथ कृपया लिख के रखें, यह काम का चीज है दोस्त, घर में कोई छोटा-छोटा बच्चा पूचेगा उसको यह दिखा देना, वो खुश हो जाएगा, बहुत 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 बहुत, बहुत कॉंसेप्ट एदा मक्खन के तरा है हो गया जल्दी जल्दी हो गया भी है चलो आगे चलो याद दिलाएगा सब कुछ चलो फीर से उस दो आदमी को बिलाते है इधेखो एक बिजनेस और एक बिजनेस मैं यह ड्राइश कर रहा है बिजनेस मैं तो इस बर पैसा किसको मिला है, हाँ, इस बार business, businessman को पैसा जो दे रहा है, मतलब businessman जो पैसा ले रहा है, उसको क्या बोलेंगे, तो इस बार पैसा किसको मिला, businessman को, तो in return, इस drawings क्यों पर, businessman, business को देगा क्या, interest, बस इसी interest को अपने लोग बोलते हैं, interest on drawings, समझा न, मालिक, जो drawings किया, जो पैसा लिया business से, उसके उपर क्या देगा, interest, उसको क्या बोलेंगे, interest on drawings, पहला सवाल, interest on drawings, कौन किसको देगा, businessman, business को देगा, हमको businessman से नहीं सोचना, business के point सोच, उसको मिलेगा किसको देना है, मिलेगा, अगर उसको interest on drawings मिलेगा, मतलब उसके लिए income है, और हम बच्चपन में सिख्या है, income हमेशा credit होता है, तो मैं लिख दिया, two interest on drawings, पहले बोलो, क्या ये बात clear है, हाँ या, debit करना मुझे, अगर ये पैसा मिल जा, तो cash debit, check से मिलेगा, bank debit, आलू मिला, आलू debit, पटल मिला, पटल debit, कि तुम मिला नहीं है, ये पैसा मिलेगा, business को, किस से, मालिक से, और मालिक का कोई भी adjustment किस से होता है, हाँ, drawings मत लिखना, maximum लोग गलती करते हैं, drawings लिख देते हैं, drawings नहीं होगा, बच्चे, ये कौन सा account से adjust होता है, capital, तो journal entry क्या बना, capital account debit to interest on drawings, बहुत सारे book में भी drawings लिखा हो रहता है, वो गलत है, ठीक है ना, अब drawings नहीं लिखना, याद रखना, मालिक का सारा adjustment किस से होता है, capital से, मालिक पैसा लाएगा, capital, मालिक पैसा लेजाएगा, drawings, इसको छोड़के, मालिक का कोई भी अगर adjustment है, तो क्या होने वाला है, समझ मैं या, तो 19 और 20 नमबर entry करना था, 19 और 20, 19 में लिखा था, interest on capital, ये लो 19 हो गया मेरा, interest on capital to capital, और 20 में बोला था, interest on drawings हो गया, capital to interest on drawings, समझ मैं या,